नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ एक बार फिर से हम homeguards की आवाज़ को बुलंद करने आए हैं और प्रशासन और सरकार को जगाने का काम करने आए हैं, क्योंकि लगातार कई वर्षों से एक लंबा संघर्ष लड़ रहे हैं हमारे होमगार्ड, जिसकी नेतृत्व कर रही हैं कमला शर्मा जी। आज फिर से जानेंगे और कैप्शन आपने पढ़ ही लिया होगा कि क्या आने वाले दो दिनों में homeguards के लिए आ सकती है खुशखबरी, वो खुशखबरी किस तरह से होगी वो भी कमला जी से जानने का प्रयास करेंगे। कमला जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
रश्मि जी, सबसे पहले मैं आपका और आपके चैनल का धन्यवाद करूंगी कि मीडिया ही चौथा स्तंभ है जो एक दबे कुचले लोगों को, गरीब जनता की आवाज़ एक एडमिनिस्ट्रेशन तक पहुंचाती है।
जी कमला जी, कैप्शन जिस तरह से अमित शाह जी का अब दो दिन का जो प्रोग्राम चल रहा है homeguards को लेकर, क्या लग रहा है आपको वो प्रोग्राम कौन सा, हम आपकी जुबानी जानेंगे, और क्या लगता है उम्मीद कि कोई खुशखबरी आने वाली है homeguards के लिए?
रश्मि जी, ये तो सारे पेपरों में भी आया और हरियाणा से भी हमें मिला है कि हरियाणा के अंदर जो दो दिन का हमारे माननीय गृह मंत्री जी का प्रोग्राम है, इसमें तो उन्होंने काफ़ी सारी जो सिक्योरिटियाँ रीज़न हैं उनके ऊपर चर्चा रखने के लिए हर स्टेट के चीफ मिनिस्टरों को और जितने भी यूटी स्टेट हैं उनके भी जितने भी चीफ सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी और डीजीओ को बुलाया हुआ है। तो मैं माननीय गृह मंत्री जी से यही अपील करूंगी कि उसमें होमगार्ड का भी आपने रखा है, तो मैं उनसे यही अपील करूंगी पूरे भारतवर्ष की कि कानून कहाँ पे बनते हैं, पार्लियामेंट के अंदर और असेंबली के अंदर। तो हमारे तो इधर ना असेंबली है तो ना कुछ है, हमारा जो प्रदेश है सीधा केंद्र अंदर है।
केंद्र के अंतर्गत आता है, बिल्कुल।
तो और हमारा मुझे आता भी माननीय गृह मंत्री जी के पास ही है जो होम। तो मैं उनसे यही अपील करूंगी सर कि जो सताईस और अट्ठाईस को मीटिंग है तो सभी इधर से भी गए होंगे, आपने भी गृह मंत्रालय से भी लेटर काफ़ी इधर भी आया कि जम्मू कश्मीर की यूटी सरकार ने सुना ही नहीं है। तो हम कहते हैं कि इसके लिए जब इन्होंने पंद्रह अगस्त का टाइम दिया था, बाईस बीस अगस्त का टाइम दिया था लेटरों का अमेंडमेंट के लिए, तो मॉडल होमगार्ड के लिए, तब भी हमारी सरकार से कोई ऐसा आ, हमारी तरफ से नोट्स नहीं गया कि इसके ऊपर कोई संज्ञान लें गृह मंत्रालय। हम गृह मंत्रालय को भी दोष नहीं देंगे, तो हम तो यही कहेंगे कि हमारी जो सबसे गरीब अगर एक फोर्स है तो जम्मू कश्मीर की होमगार्ड है, जहाँ पे पहले सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट का आर्डर भी था रश्मि जी, तो इन्होंने वो भी इम्प्लीमेंट नहीं किया। तब जो चाहते थे कि इधर तीन सौ सत्तर है, तो मैं कहना चाहती हूँ कि अब जब पूरे भारतवर्ष में यही कहते हैं कि एक विधान एक निशान एक संविधान, तो हम हमें तो आज भी एक विधान एक निशान एक संविधान एक निशान के तहत कुछ नहीं मिला। हम जैसे पहले थे अब भी वैसे ही हैं। तो मैं एक पूरे होम पूरे इंडिया की तरफ से जो हमारी एक नेशनल एसोसिएशन बनी है होमगार्ड की, और बहुत वो एक क्रांतिकारी बनी है। वो ये नहीं है कि किसी को नेता, किसी को इलेक्शन लड़ने या किसी को, वो एक क्रांतिकारी बने हैं कि हमने जैसे हमारे भगत सिंह जी, सुभाष चंद्र जी बोस बोलते थे कि आप मुझे खून दो मैं आपको आज़ादी दूंगा। तो हमने यही अब कसम खाई ली है कि अब हमने इस होम गार्ड को, जो बंधुआ मजदूर, जो इनका शोषण हो रहा है, तो इसको आज़ाद कराना है। जो गोरे अंग्रेजों ने तो अत्याचार किया, अब काले अंग्रेज भी कर रहे हैं। तो ये बहुत जल्दी हम चाहते हैं कि अगर हमारे गृह मंत्री जी इसके संज्ञान लेते हैं, जो 2 दिन की मीटिंग है, वो खुद मौजूद रहेंगे। हमारे गृह मंत्री जी हरियाणा के अंदर 2 दिन वो खुद ही मौजूद उधर ही रहेंगे, उन्होंने ही सारी मीटिंगें रखी हैं। तो मैं उनसे यही अपील करूंगी कि <coughs> जितने भी पूरे देश की होमगार्ड है, तो आप इनका अमेंडमेंट करिए, जो अंग्रेजों के टाइम के, जब रश्मि जी कोई फोर्स नहीं थी ना, 1946 से जो होमगार्ड, तब एक ही थी, उन्नीस सौ उनतालीस में थी से असम राइफल और सी आई, सारी सी आर पी एफ, उसके बाद होमगार्ड बनी थी उन्नीस सौ छियालीस। लेकिन आज तक आपने हर डिफेंस को मजबूत किया है, नहीं किया तो होमगार्ड को, नहीं किया तो होमगार्ड को। क्या उनका परिवार नहीं है, उनके माँ बाप नहीं है? वो भी आज़ाद हिंदुस्तान के अंदर गुलाम होमगार्ड है, आज भी वो बंधुआ मजदूर और गुलाम बने हुए हैं। क्या उनका इतना शोषण हो रहा है यूनिफॉर्म के अंदर? जब हमारी यूनिफॉर्म एक है पुलिस और हमारी ड्यूटी हम उनसे भी ज़्यादा करते हैं, उनसे भी ज़्यादा ड्यूटी आपने खुद देखा। जब कोरोना था तब कोरोना काल में हमारे माननीय गृह मंत्री जी ने और माननीय प्रधानमंत्री जी ने कोरोना वॉरियर का दर्जा दिया था, लेकिन कोरोना वॉरियर का दर्जा लोगों ने डबल डबल सैलरी लेके काम किया, पुलिस को आपने डबल डबल सैलरियां दी, लेकिन होम गार्ड ने विदाउट सैलरी के काम किया, विदाउट, जो आप उनको अनाउंसमेंट देते थे, भत्ता देते थे, वो भी नहीं आपने दिया। फिर भी हमने अपने माननीय प्रधानमंत्री जी के साथ खड़े रहे कि इस वक्त देश पे संकट आया तो हमें उनके साथ शाना बशाना साथ देना, खड़े होना है। जब हमारी होमगार्ड पूरे इंडिया ने का ड्यूटी की और जम्मू कश्मीर में भी ल-, कु-, ए, सारी इधर लखनपुर से लेके कुपवाड़ा तक, चाहे वो कोविड सेंटर थे, चाहे हॉस्पिटल सेंटर थे, चाहे वो द-, स्कूल थे, चाहे वैक्सीन सेंटर थे, चाहे कुछ भी था, लेकिन हमारे लोगों ने प्रधानमंत्री जी का साथ दिया। लेकिन अब मैं यही चाहती हूँ कि आप अगर गृह मंत्रालय से लेटर निकालते हैं, हमें मॉडल होमगार्ड बनाना है, तो हमें स-, स्टेट गवर्नमेंट इसके ऊपर कोई नोट्स दे, हमें व्यू दे। जब गवर्नमेंट करना है आपने तो आपने स-, राज्य सरकारों को क्यों पूछना है? जब हम रश्मि जी भर्ती हुए थे उस वक्त हमारे एमएलए की पे जो 8,000 थी, आज उसकी सैलरी कहाँ पे पहुंची है? डेढ़ डेढ़ दो दो ढाई ढाई लाख रुपया। उनके लिए आपने किसी से नोट्स नहीं लेना। तब आप रात रात में बिल पार्लियामेंट के अंदर, चाहे अपोजिशन हो चाहे कोई भी हो, तो आप उनका पास कर देते हो और लागू हो जाता है, फंड्स भी लागू होते हैं, जो भी आपको सुविधा लेनी होती है वो लागू हो जाती है। जब गरीब हक मांगता है कोई, अ, गरीब होमगार्ड, तो उसके लिए आपको बुल-, बिल पास करना पड़ेगा, किसी से समर्थन लेना पड़ेगा, राज्य सरकारों से उसके लिए उनकी आज्ञा लेना पड़ेगी। क्यों लेना पड़ेगी? आप खुद देश के, इस देश के प्रधानमंत्री इतने शक्तिशाली है, पूरा देश आप बोलते बदल
कभी किसी नेता से हम सवाल पूछते हैं भाजपा के तो वो कहीं ना कहीं सवालों को नकारते हैं, homeguards का तो नाम ही नहीं लेते। अभी फिलहाल अगर बात करें, अगर डेली वेजेस की बात करें, एस पी की बात करें, homeguards की बात करें, आज सुबह भी हमने जब जुगल किशोर शर्मा जी है वो बस यही कहते हैं हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा, यानी बारी बारी हो जाएगा। कब वो दिन आएगा जब हो जाएगा सबका?
वो तो सुनते सुनते रश्मि जी हमें आठ साल हो गए, हो जाएगा हो जाएगा, वही दिन है ना, हो जाएगा जिस दिन आप करोगे। अब इलेक्शन भी आने वाली है जम्मू कश्मीर में, तो फिर आप किस जिन जनता ने आपको चार चार घंटे लग के वोट दिया है, हमारा अधिकार है, हमारी अपनी सरकारें हैं, हमने इनको जिताया हुआ है, हमने इनसे कोई दुश्मनी थोड़ी है। हमने बनाया कि अब बदल रहा है, देश बदल रहा है, जम्मू कश्मीर बदल रहा है, तो हमने <coughs> यही सोचा कि माननीय प्रधानमंत्री जी आएंगे तो जम्मू कश्मीर के जो बेचारे हमारे होम गार्ड है, चाहे डेली वेजर है, चाहे सारे एन एच एम है, बेचारे P D D V L A है, कंट्रैक्चुअल लेक्चरर है, कोई भी है, सभी का मुद्दा, सभी लोग गरीब है। तो गरीब जनता के साथ आपने भी कुछ किया होता था तो हम भी बोलते थे इस सरकार ने हमें ये दिया, हमने इनका कंधे से कंधा मिला के हमने इनका साथ देना ही देना है। तो हम माननीय प्रधानमंत्री जी को यही बोलेंगे कि जो वर्दी के अंदर यूनिफॉर्म वालों के साथ पूरे इंडिया की होमगार्ड को आप एक ही दायरे में लाइए, एक ही उनका अमेंडमेंट करिए कि इनको राज्य कर्मचारी का दर्जा। रश्मि जी जी कुछ नहीं मांग रहे, ओनली फॉर तीन सौ पैंसठ डेज ड्यूटी। पूरा हिंदुस्तान यही मांग रहा है, जे ना बंगले, गाड़ियां, कोई इलेक्शन, कोई एमपी या कोई कुछ बढ़ने के लिए नहीं मांग रहे।
ऐसे कितने दिन की ड्यूटी देते हैं आप?
एक साल में हमें डेढ़ सौ दिन की देते हैं ड्यूटी।
ऐसे दिन देखा जाए तो तीन सौ पैंसठ दिन है।
हाँ, तो बाकी जैसे पंजाब में, हिमाचल में, कई स्टेटों में पूरा तीन सौ पैंसठ दिन ही मिलता है। लेकिन तब भी रश्मि जी देखो, बड़ी बात ये है, हमारे लोगों की डेथ हो जाती, कोई उनको बेनिफिट नहीं, कोई उनके लिए वेलफेयर नहीं। अगर उनके लिए कोई हादसा हो जाता, उनको कोई एस आर ओ नहीं, वो साठ साल ड्यूटी करके जाएगा। एक एम एल ए एम पी आता, वो पाँच साल के लिए आता। मैं इस सरकार की बात नहीं, जो भी सरकारें आई है, जितनी भी सरकारें उन्होंने, अगर वो पांच बार एमपी बनता है, दस बार एमएलए बनता है, पांच बार बनता है, उनको इतनी इतनी पेंशनें लगती है।
सरकारें नहीं है बिल्कुल।
तो जो मुलाजिम साठ साल ड्यूटी करके जाता है, उसको आप एक पेंशन भी नहीं दे सकते हो। आप उसको भी तो कोई पेंशन दो, उसको घर जाने का कम से कम ज्यादा नहीं पच्चीस लाख तो दे दो, ज्यादा नहीं मांग रहे पच्चीस लाख, क्योंकि उसके बुढ़ापे का सहारा तो हो गया।
बिल्कुल, तो क्या लगता है कब तक आपका समाधान होगा?
वो घर जाके बूढ़ा हो जाए, बूढ़े हो जाएंगे, अब वो काम करने के लायक भी नहीं रहेंगे, तो उनका भविष्य क्या? देश की सेवा की उन्होंने, कोई जुल्म नहीं किया, कोई जुर्म नहीं किया, कोई गुनाह नहीं किया। उन्होंने बॉर्डरों पे ड्यूटी की, उन्होंने पुलिस के साथ ड्यूटी की, उन्होंने हर जगह पे ड्यूटी किया। आजाद हिंदुस्तान के अंदर गुलाम होमगार्ड है। तो मैं आज भी यही कहना चाहती हूँ कि इनका भविष्य क्या है।
तो जिस जिस तरह से हरियाणा में अब दो दिवसीय जहाँ पे मीटिंग होने जा रही है, बैठक होने जा रही है, जिसकी नेतृत्व करेंगे जो अमित शाह जी देश के गृह मंत्री है। तो आपको क्या लगता है कि जहाँ जम्मू से भी आपके कोई चीफ सेक्रेटरी, आपके डीजी जी, कोई बड़े अधिकारी जाएंगे ताकि आपकी बात भी वहाँ रख सकें?
वही मैम, बुलाया तो उन्होंने सभी को है ना, अब हमें नहीं पता जे जाएंगे या नहीं जाएंगे। तो अगर जाएंगे, मैं इनके हाथ जोड़ के यही अपील करूंगी, माननीय चीफ सेक्रेटरी साहब, होम सेक्रेटरी साहब, हमारे डीजी साहब जो डॉक्टर श्रीनिवासन साहब हैं, वो तो वैसे भी हमारे फेवर में अच्छा ही वो बोल रहे हैं सारे। हमारे अब जो नए कमांडेंट साहब आया, वो भी बहुत अच्छा वो बोलते हैं, मैं खुद दिल्ली से आया हूँ, दिल्ली में पूरे 365 दिन ड्यूटी मिल रही है, इधर क्यों नहीं मिल रही है?
केंद्र शासित प्रदेश तो बन गया, जम्मू कश्मीर को यूटी बनाया गया, तो फिर क्यों नहीं यूटी के मुताबिक नाम दिए जा रहे?
वही तो मैं बोल रही हूँ कि जब आपने एक विधान, एक निशान, एक संविधान लागू कर दिया बोलते हो, तो फिर आपने ना हमें यूटी के अंदर लाया, ना तो हमने आपने कर्म, राज्य कर्मचारी का दर्जा दिया। तो मैं बार बार यही अपील करूंगी माननीय गृह मंत्री जी, पूरे हिंदुस्तान की तरफ से, पूरे हिंदुस्तान एक 9 लाख होमगार्ड है, ये 9 लाख की बात दी मत समझना आप, ये 9 करोड़ का परिवार है। अगर आप भला करोगे तो आपका भी हिस्ट्री में नाम लिखा जाएगा। ये लोग दुआवां देंगे, इनका परिवार दुआएं देगा कि कोई देश का ऐसा प्रधानमंत्री और ऐसा गृह मंत्री आया था जिन्होंने पूरे हिंदुस्तान में होमगार्ड का नक्शा ही बदल दिया, जो गोरे अंग्रेजों ने अत्याचार किया था। आज हमारे इन जनता ने, गरीब जनता की सुनी है। हमारे गृह मंत्री जी माननीय, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो इतने देश के शक्तिशाली प्रधानमंत्री जी है, देखो उन्होंने कितना कुछ किया, राम मंदिर बनाया है, उसको एक राज्य, उसको राष्ट्रीय राम मंदिर घोषित कर रहे हैं, तो हमें बड़ी खुशी है कि हमारे प्रधानमंत्री जी बहुत डेवलपमेंट कर रहे हैं। लेकिन हमें भी उस दिन आएगी जिस दिन हमारे होमगार्ड के जो गरीब भाई बहन है उनके पेट में रोटी जाएगी, उनके बच्चों की पढ़ाई होगी, वो भी पढ़कर लिखकर देश का भविष्य उनका ही है। हमारी उम्र तो हुई है, देश का भविष्य कौन है? हमारे बच्चे हैं, हमारे बच्चे हैं आज देश का भविष्य। आप बोलते हो smart city, digital India, digital, जिनके पेट में रोटी नहीं होगी, जिनके पाँव में जूता नहीं होगा, बैग में बुक नहीं होगी, वो digital India, make in India हमने क्या करना है उसमें? हमें इतनी महंगाई के दौरान आप आज बोलते हो कि 2700 रुपये पे कौन सा घर चल सकता है? आज लोग लाखों करोड़ों।
हमने यही पूछा, हम तो यही पूछते पूछते नेताओं से, पर सवाल को घुमा दी, फिरा देते हैं कि ऐसा ऐसा भाजपा कर रही है प्रयास। हमने ये भी उनसे पूछा कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने वायदा किया था, तो क्यों उस वायदे को झुटलाया जा रहा है?
वही मैं तो वही बोलती हूँ, देश का राजा कौन था? हमारे आज देखो महाराजा हरि सिंह के बोर्ड लगे हुए ना, जब वो राजा बने थे तो उन्होंने क्या बोला, मैं अपने इसको जो भी इनका होगा, इनका द, इनको न्याय न्याय दिलाएंगे, न्याय दिलाएंगे। तो आज मैं इतने बड़े विलय दिवस पर एक तो मुबारकबाद देती हूँ कि महाराजा हरि सिंह हमारे देश के राजा थे, उनका यही प्रति हमारे जम्मू कश्मीर स्टेट के लिए यही था कि मैं आज राजा बनाऊँ, मैं अपनी प्रजा को न्याय दिलाऊंगा। तो मैं अपने माननीय प्रधानमंत्री जी से भी यही कहूँगी, जो जम्मू कश्मीर के हमारे एमपी हैं, जो हमारे 25 विधायक हैं, क्या ये भी हमारे लोगों को न्याय दिलाएंगे? आज इस इतने बड़े दिन पे इतना बड़ा जश्न हुआ है तो हमें भी खुशी है, हम भी उनके साथ न्याय दिला रहे हैं।
कभी किसी नेता ने, किसी विधायक ने आपसे आकर बात की कि आप लोगों ने, हम आपके रिप्रेजेंटेटिव, आपने हमें वोट दिया है, तो हम आपकी बात को आगे रखेंगे।
मैम, कभी नहीं की, हम ही जाते हैं इनके पास, इनको क्या है, इनको अभी हम, क्या ज़रूरत है जाने की, जे आएंगे जब इलेक्शन होगी ना तभी।
वही तो कह रहे हैं, क्या इलेक्शन में खामियाजा भुगतना पड़ सकता है?
हम बोलते हैं, अगर जिन्होंने हमारा, हमें कोई भी होगा जो हमारा मैनिफेस्टो के अंदर रखेगा, जो हमारा काम करवाएगा, हमें उसको वोट देना है। कोई भी होगा जिसने हमारा मैनिफेस्टो के अंदर जो न्याय कराएगा और अमेंडमेंट पार्लियामेंट के अंदर होगा, इलेक्शन के पहले होमगार्ड को हक मिलेगा पूरे इंडिया में राज्य कर्मचारी का दर्जा या केंद्रीय कर्मचारी का तीन सौ पैंसठ दिन, पैंसठ दिन। तो मुझे उम्मीद है कल जो हमारी सताईस और अट्ठाईस को मीटिंग हो रही है, तो क्या कभी पूरे हिंदुस्तान में जश्न, वो दिवाली होगी। हम गृह मंत्री के हाउस पे और प्राइम मिनिस्टर हाउस पे ऐसी दिवाली कभी नहीं हुई होगी जो पूरी जनता भी मनाती है। जो अगर होमगार्ड के परिवारों को ये न्याय मिलेगा तो ये दिवाली अ, हमारी जो होगी ज- दो दिन के बाद वो जश्न माननीय गृह- पार्लियामेंट के अंदर, दिल्ली के अंदर होगा। तो मैं हाथ जोड़ के यही अपील करूंगी, सर हमारी बातों पे गौर करिए और पूरे हिंदुस्तान को तीन सौ पैंसठ दिन और राज्य कर्मचारी या केंद्रीय कर्मचारी का दे- दर्जा दीजिए और हाँ, इन बच्चों का भविष्य भी सोचिए। जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद। ये थी हमारे साथ कमला शर्मा जी, जो कितने लाखों जो डेली अ, ये, ये के homeguards की आवाज़ है, उनके परिवारों की आवाज़ है, लगातार आवाज़ उठाती आ रही हैं। और इनका ये कहना है कि अ, कल जिस तरह से दो दिवसीय मीटिंग बैठक होने जा रही है हरियाणा में, जिसके नेतृत्व कर रहे हैं देश के गृह मंत्री अमित शाह जी, उम्मीद करते हैं कि इनके लिए खुशखबरी हो, क्योंकि कहते हैं उम्मीद पे दुनिया कायम है, उम्मीद ही कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं नेताओं से। अब देखना यह कि दो दिन की जो बैठक होने जा रही है, क्या वाकई homeguards के लिए खुशखबरी बनकर आएगी, क्या वाकई homeguards के चेहरों पर खुशी आएगी, क्या वाकई सही दिवाली homeguards मना पाएंगे। अब देखना यह है दो दिन के बाद क्या रिजल्ट आता है इन बैठक का। फिलहाल ये कहेंगे उम्मीद तो कहते हैं उम्मीद तो नेताओं से की जाती, नी- नी- उम्मीद तो सियासी लोगों से ही की जाती, क्योंकि जब वो वोट मांगने आते तो एज ए सियासतदान आते हैं, एज ए पॉलिटिकल तौर पर वो लोग आते हैं, तो ये जनता उन पर विश्वास करती है। जब जनता मांग करती है फिर उन्हें उनकी मांग को इतना विलंब क्यों हो जाता है, ये बड़ा सवाल रहता है कि देश के गृह मंत्री पर उम्मीदें ट- टिकी हैं, नज़रें टिकी हैं कि क्या आने वाले दो दिन खुशखबरी लेकर आने वाले हैं homeguards के लिए। अपने कमेंट, अपने सुझाव जरूर दीजिए। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।